मा धर्ती इसको कहते हैं, फिर इसके आचल को क्यों हम पलपल दूशित करते हैं, मा धर्ती इसको कहते हैं, माधर्ती इसको कहते है जब कर्तव्यों की वेदी पर हम स्वक्षधरा ना गड़ते हैं फिर मा क्यों इसको कहते है इसको माता क्यों कहते है माधर्ती इसको कहते है क्यों भूल स्वयम दाईत्वों को औरों से हर दम कहते है क्यों भूल स्वयम दायित्तों को औरों से हर्दम कहते हैं निजनिज करतव निर्वहन की महता को नहीं समझते हैं करते-करते पोशित हमको धर्ती माता निश्प्राण हुई करते करते पोशित हमको धर्ती माता निश्प्राण हुई पर्मानव के अंतस मेना ज्यान ज्योति प्रज्वलित हुई हम अंश है धर्ती माता के इसके संग अपना जीवन है इस धर्ती की मुस्कानों में ही अपना सारा वैभव है यह स्वक्ष धराही देव रूप है जीवन का पर्याय यही हर प्रयत्न करके रखना है स्वक्ष इसे अभिप्राय यही यह स्वक्ष धराही देव रूप है जीवन का पर्याय यही हर प्रयत्न करके रखना है स्वक्ष इसे अभिप्राय यही देखो तुम कल्पित कहकरके इन शब्दों को मत बिसराना हो भले ही यह मेरी कल्पना, यह कल्पना है समझाना, धरनी यदि स्वक्ष नहीं होगी, जीवन भी शेश नहीं होगा, स्वक्ष धरा के बिना कोई जीवन का विकल्प नहीं होगा मुझकल्पना के जीवन का बस एक उत्तेश यहीं होगा, स्वक्ष धरा के प्रहरी होँ, जीवन का गीत यहीं होगा